हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक रेक्टेंगल की शेप बनाती हुई नजर आ रही है। इस तरह की शेप जिनकी भी हथेली की रहती है, ऐसे व्यक्ति काफी एनालिटिक होते हैं। कोई भी काम शुरू करने से पहले उसको अच्छी तरह से उसकी जांच पड़ताल करना, पूरा एनालिसिस करना इनकी हॉबी में शामिल होता है। और साथ ही साथ ऐसे नेटिव काफी हार्ड वर्किंग भी होते हैं जिनकी फिंगर्स भी काफी थिक हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स थिकनेस में काफी अच्छी नजर आ रही हैं। फिंगर्स के ऊपर सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे नेटिव मिलनसार स्वभाव के होते हैं, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली इनकी नेचर रहती है। फिंगर्स की थिकनेस की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह की थिक फिंगर्स नेटिव को हार्ड वर्किंग तो बनाती हैं, साथ ही साथ काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना भी इनके भीतर रहता है। फिंगर्स की लंबाई की बात की जाए तो सूर्य फिंगर, यह जो फिंगर है यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर जो है वो इनकी गुरु फिंगर से ज्यादा लंबी नजर आ रही है। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज देता है। ऐसे नेटिव थोड़े से एडवेंचरस नेचर के भी होते हैं, रिस्क टेकर हो सकते हैं। लाइफ में डिसीजंस लेते समय रिस्क लेने की टेंडेंसी इनकी रह सकती है कि कई बार तो ऐसे नेटिव अपने धन के मामले में भी रिस्क ले बैठते हैं, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी रहते हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीजों में भी इनकी रुचि अधिक रह सकती है इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर होने की वजह से। सूर्य फिंगर का लंबाई में होना नेटिव को साथ ही साथ एक काफी अच्छा सोशल सर्कल भी देता है, काफी अच्छी रिकॉग्निशन भी सोसाइटी में रहती है। शनि फिंगर की बात की जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर, काफी अच्छी लंबाई में यह फिंगर नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी मेहनती होगा, डिसिप्लिन को फॉलो करने वाला होगा और अपनी इन्हीं क्वालिटीज की वजह से लाइफ में अच्छी तरक्की पाने में भी कामयाब रहेगा।
अब बात करते हैं इनकी गुरु फिंगर की। गुरु फिंगर बेशक यहाँ पर हल्की सी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन यह फिंगर वीक नहीं है। सूर्य फिंगर के मुकाबले थोड़ी सी शॉर्ट, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर और एक अच्छी थिकनेस में यह फिंगर नजर आ रही है, जिसकी वजह से बृहस्पति के प्रभाव भी इनकी लाइफ में अच्छे रहेंगे। नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी, अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज और काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना इनके भीतर रहने वाला है। बात करेंगे इनकी मरकरी फिंगर की। आप यहाँ पर देख सकते हैं मरकरी फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है। मरकरी फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहेंगे। कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ मैनेजमेंट और कैलकुलेशंस करने की काबिलियत, उसके साथ साथ बिजनेस करने की काबिलियत भी ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी रहती है। यह फिंगर अगर लंबाई में हो तो नेटिव एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बनाने में कामयाब रहता है। अपनी जो स्पीकिंग स्किल्स हैं उनकी वजह से ऐसे नेटिव की काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में बनती है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा ये माउंट लो सेट हो रहा है, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं लाइन ड्रॉ करता हूं तो ये माउंट यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट है, थोड़ी शाई नेचर भी इनको देगा, लेकिन ओवरऑल कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई भी दिक्कत होती हुई नजर नहीं आ रही। आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स में बिल्कुल भी गैप्स नजर नहीं आ रहे, फिंगर्स आपस में सटी हुई हैं। फिंगर्स का इस तरह से आपस में सटा हुआ होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव की जो मनी मैनेजमेंट है वो काफी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से खर्च करना है, किस तरह से स्टोर करना है, एक्युमुलेट करना है, भली भांति जानते हैं और इसी वजह से काफी अच्छा धन अपनी लाइफ में इकट्ठा कर पाने में कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका बृहस्पति माउंट थोड़ा सा लो सेट जरूर लग रहा है, लेकिन यह माउंट उभरा हुआ है। उसके साथ साथ अंगूठे के ऊपर आपको यहाँ पर एक चीज नजर आएगी, यहाँ पर इनके अंगूठे के ऊपर एक आंख जैसी आकृति इस एरिया पर बनती हुई नजर आएगी। इसको हम बुद्धा साई का चिन्ह कहते हैं। ये माउंट प्रोमिनेंट हो, उभरा हुआ हो, ऊपर की तरफ उठा हुआ हो, हाथ में इस तरह का बुद्धा साई का चिन्ह हो, तो ये सभी चीजें दर्शाती हैं कि ऐसे व्यक्ति की नॉलेज बहुत होगी, सिक्स सेंस बहुत अच्छी रहेगी, आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास इनको हो जाता है, कुछ भी अच्छा या बुरा होने वाला है उसका पहले से ही पता चलना ऐसे व्यक्ति की खासियत रहती है। छठी इंद्रिय सक्रिय रहती है ऐसे नेटिव की, और ऐसे व्यक्ति परोपकारी होते हैं, दूसरों की मदद करने वाले और धर्म को मानने वाले, थोड़े धार्मिक प्रवृत्ति के लोग होते हैं। तो यहाँ पर ये अच्छी चीजें इनके हाथ में इनके बृहस्पति माउंट और बुद्धा से नजर आ रही हैं। और दूसरी चीज आप देख सकते हैं इनका शनि माउंट हल्का सा दब रहा है। शनि माउंट में थोड़ा सा गड्ढा सा यहाँ पर बनना इंडिकेट करता है नेटिव काफी मेहनती होगा और ऐसे नेटिव को मेहनत करनी भी पड़ती है जिनका ये माउंट हल्का सा दब रहा हो। और अगर हम इनकी शनि रेखा की बात करें तो काफी अच्छी शनि रेखा यहाँ पर आप देखोगे कुछ इस तरह से यह रेखा ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है आपको, और यहाँ पर इस तरह से ऊपर अगर थोड़ा सा लाइट हो रही है, लेकिन एक लंबी और एक डीप कट शनि रेखा इनके हाथ में मौजूद है, जो इंडिकेट करती है कि लाइफ में हर तरह के कंफर्ट्स इनको जरूर मिलेंगे। बेशक थोड़ी बहुत अप्स एंड डाउन्स लाइफ में आ सकती है कुछ स्ट्रेस लाइंस की वजह से, लेकिन ये ऐसे व्यक्ति काफी लकी होते हैं जिनके हाथ में इस तरह की शनि रेखा मौजूद हो। और खासतौर पर यहाँ पर एक चीज और आपको देखने को मिलेगी, शनि रेखा की जो शुरुआत है वो भी इस तरह के फिश के सिंबल से हो रही है। बिल्कुल इनके जो इनका माउंट है केतु का, वहां पर इनको आपको एक इस तरह की रेखाओं से एक कंप्लीट फिश जैसी आकृति बनती नजर आएगी, वहीं से यह इस तरह की जो रेखा है ऊपर की तरफ बढ़ रही है। तो ये नेटिव को और भी ज्यादा लकी बनाती है। इस तरह का चिन्ह केतु माउंट पर हो तो अचानक धन लाभ लाइफ में होते हैं, विदेश यात्राएं करने का मौका मिलता है, सडन वेल्थ गेन्स होने की संभावनाएं काफी ज्यादा प्रबल हो जाती हैं। इस तरह का फिश का सिंबल अगर किसी व्यक्ति के हाथ में केतु पर्वत के ऊपर मौजूद हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सूर्य माउंट को। आप देख सकते हैं सूर्य माउंट यहाँ पर फ्लैट नजर आ रहा है, लंबी सूर्य रेखा का अभाव है। जिस तरह से इनके हाथ में ये शनि रेखा, ऐसी अगर कोई लंबी रेखा जैसे यहां से निकलकर यहां तक पहुंच जाए, इस तरह की रेखा को हम सूर्य रेखा कहते हैं। सूर्य रेखा अगर हाथ में मौजूद हो तो नेटिव पॉलिटिक्स के जरिए फेम पा सकता है, समाज में बहुत अच्छा नेम एंड फेम सूर्य रेखा की वजह से मिलता है। तो यहाँ पर आपको नजर आएगी कुछ इस तरह से ओवरलैप्ड सूर्य रेखा जो इनकी हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर है। इस तरह की रेखा का होना नेटिव के यश में कमी लाता है। बहुत स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नहीं है, ऐसे नेटिव दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, कितनी भी कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में कोई प्रेज या रिवार्ड नहीं मिल पाती जिनके हाथ में सूर्य रेखा वीक होती है। तो यहाँ पर ये चीज थोड़ी सी इनको इस चीज की कमी महसूस होगी, जिसको हम कहते हैं यश, थोड़ा सा यश कम रहेगा लाइफ में, लेकिन ओवरऑल कंफर्ट और धन अच्छा रहेगा। और आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी माउंट है लो सेट जरूर है, लेकिन यह माउंट उभरा हुआ है, इस माउंट में कोई भी कमी नहीं है। हाथ में एक अच्छी मरकरी लाइन है, मरकरी रेखा यहां से ऊपर की तरफ चल रही है, आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। मरकरी रेखा अगर हाथ में मौजूद हो, इस तरह की मरकरी रेखा मौजूद हो, तो इसको हम भद्र योग भी कहते हैं। भद्र योग यहाँ पर बन रहा है और एक अच्छा मनी ट्रायंगल यहाँ पर बन रहा है इनकी इसी मरकरी लाइन के माध्यम से। आप देख सकते हैं इस तरह का त्रिकोण यहाँ पर बन रहा है, इस तरह का ट्रायंगल हो, सीधी मरकरी रेखा हो, तो ये एक बहुत पॉजिटिव चिन्ह है। ये इंडिकेट करता है कि नेटिव अपनी लाइफ में काफी अच्छा धन अकमुलेट कर पाएगा। अगर यह रेखा और ज्यादा डीप कट हो जाती है तो इस चीज की संभावनाएं और स्ट्रांग हो जाती हैं। जैसे ये डीप कट लाइंस हैं, अगर ये तीसरी रेखा जिसको हम मरकरी रेखा कहते हैं ये भी स्ट्रांग हो, तब और ज्यादा अच्छे बेनिफिट इनको मिल पाएंगे। अब आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को, हार्ट की लाइन बहुत अच्छा विष्णु सिंबल यहाँ पर बना रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। ये जो लाइन है ये हार्ट की लाइन है और इसमें से एक ब्रांच निकलकर इस तरह से एक वी का सिंबल यहाँ पर बनाती हुई नजर आ रही है। इस तरह के चिन्ह को विष्णु चिन्ह कहा जाता है और जिनकी हथेली पर यह चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति भाग्यशाली होते हैं और लाइफ में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। और अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर धन कमाने की कोशिश करे तब लाइफ में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। अदरवाइज यह चिन्ह नेटिव को बहुत अच्छी तरक्की करवाता है। ऐसा व्यक्ति ईमानदारी से अपने काम करता रहे, अपना धन कमाता रहे तो लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की ऐसे नेटिव को जरूर देखने के लिए मिलती है। और ओवरऑल आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन में कोई मेजर इशू नहीं है, हल्की सी शैलो हो रही है रेखा इस एरिया में आके, जो लेटर एज में थोड़ी सी दिक्कतें ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स इनको दे सकते हैं, लेकिन कोई भी मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। माइंड लाइन की अगर हम बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और काफी अच्छी और लंबाई में माइंड लाइन नजर आ रही है। इस तरह की लंबी मस्तिष्क रेखा का होना नेटिव को शार्प माइंडेड बनाता है, काफी अच्छी मेमोरी ऐसे व्यक्ति की रहती है और एक लंबी रेखा का होना अच्छी याददाश्त भी देता है। और कई बार यही जो लंबी रेखा होना कई बार थोड़ा सा दिक्कत भी देती है, याददाश्त ज्यादा होने की वजह से थोड़ा सा मूव ऑन करने में दिक्कतें आती हैं, पुरानी बातों को भूल पाना नेटिव के लिए मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पर कोई बड़ी प्रॉब्लम की बात नहीं, क्योंकि इनका जो चंद्र माउंट है वो भी अच्छा नजर आ रहा है और काफी अच्छी और स्ट्रांग माइंड लाइन इनके हाथ में नजर आ रही है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देख सकते हैं लाइफ लाइन की जो यहाँ पर पोजीशन है, किस तरह से लाइफ लाइन बाहर की तरफ निकलती हुई नजर आ रही है आगे चलकर। यह जो रेखा है लाइफ लाइन कहलाती है और ये रेखा आपको कुछ इस तरह से बाहर की तरफ थोड़ा सा टर्न लेती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है कि ऐसे नेटिव मिडल एज के बाद विदेश जा सकते हैं या घर से दूर किसी दूसरी प्लेस पर जाकर बस सकते हैं, उस चीज की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इस तरह की रेखा जब चंद्र माउंट की तरफ बढ़ती है तो कई बार नेटिव को प्रवास करवाती है और ऐसे व्यक्ति लंबे समय के लिए अपनी जो नेटिव प्लेस है, अपनी बर्थ प्लेस है, उससे दूर जाकर रह सकते हैं। विदेश यात्रा की संभावनाओं को ये रेखा प्रबल करती है और लंबी रेखा होना यहाँ पर दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति की जो लाइफ है वो लंबी रहेगी, लगभग 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं। और काफी अच्छी प्रोग्रेस लाइंस आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ से ऊपर की तरफ उठने वाली रेखाएं इनकी लाइफ लाइन से जो काफी अच्छी तरक्की को भी दर्शाती हैं। निरंतर प्रोग्रेस ऐसे नेटिव की लाइफ में रहती है। और मंगल का जो एरिया है काफी प्रोमिनेंट है। मंगल माउंट उभरा हुआ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव थोड़ा अग्रेसिव नेचर का रहेगा, थोड़ा सा गुस्सा ऐसे व्यक्ति की लाइफ में ज्यादा रहता है, अग्रेशन थोड़ा सा ज्यादा रहता है। ओवरऑल वीनस माउंट बहुत अच्छा नजर आ रहा है, कोई भी नेगेटिव चिन्ह वीनस माउंट के ऊपर नहीं है।
इस वजह से फैमिली लाइफ ऐसे नेटिव की अच्छी रहती है और वीनस माउंट का प्रोमिनेंट होना हर तरह की सुख सुविधाएँ भी ऐसे व्यक्ति को देता है। ऐसे व्यक्ति की लाइफ में हर तरह के कंफर्ट्स मौजूद रहते हैं। और अगर हम चंद्र माउंट की बात करें तो बिल्कुल फ्लैट चंद्र माउंट नज़र आ रहा है। बहुत ही हल्की ऐसी रेखाएँ यहाँ पर, बहुत ज़्यादा डीप कट लाइंस नहीं है, ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल भी इनके रहने वाला है। ओवरऑल काफ़ी अच्छे चिन्ह इनके हाथ में नज़र आ रहे हैं, काफ़ी अच्छी रेखाएँ हैं और माउंट्स जो हैं यहाँ पर प्रोमिनेंट नज़र आ रहे हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।